So general principles of human development में अब हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो है जी happiness varies at different periods of development. अब हैप्पीनेस जो एक कॉन्सेप्ट है, ये एक सुनते ही इंसान के चेहरे पे स्माइल भी आती है और वो समझता है कि हैप्पीनेस जो है हर इंसान की एक बेसिक नीड है। तो अब ये है कि हैप्पीनेस जो है हर एक स्टेज पे वेरी करती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि childhood is the happiest period of life and puberty is the most unhappy period. क्यों इसको कहा गया यहाँ पे? क्योंकि चाइल्डहुड एक मासूम दौर होता है जिसमें कोई ज़िम्मेदारी नहीं होती, जिसमें जो है इतनी तेज़ी से जो है फ़िज़िकल चेंजेस उस तरह नहीं आ रही होती जैसे प्यूबर्टी में जाके आती हैं, यानी कि एडोलेसेंस एज जो होती है, जो टीन एज होती है, ये एक प्रॉब्लमेटिक जो है डेवलपमेंटल स्टेज है। इसको इसलिए प्रॉब्लमेटिक कहती है क्योंकि एक बच्चा चाइल्डहुड को छोड़ के अपने नए एक स्टेज पे जा रहा होता है और टीन एज में जाने की वजह से बच्चे चूँकि उस वक्त उनकी जो तमाम जो फिज़िकल वो ग्रोथ है, मेंटल है, इमोशनल है और सोशल है, इन सब की जो रफ़्तार होती है बहुत तेज़ होती है और उसी तेज़ी से उनके अंदर तब्दीली आ रही होती है। फ़िज़िकल चेंज भी आ रहा होता है, इमोशनल भी आ रहा होता है, सोशल भी आ रहा होता है और सारी जो चीज़ें हैं वो बच्चे के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो फ्रस्ट्रेशन भी पैदा करती हैं और इस उम्र में जो है बच्चे के अंदर कुछ कर गुजरने का जो जज्बा होता है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो इसलिए जो चाइल्डहुड है ये पीसफुल टाइम कहलाता है और इसमें हैप्पीनेस जो है एक्सट्रीम होती है क्योंकि बच्चे को हर कोई जो है उसकी ज़रूरत पूरी कर रहा होता है और बच्चों को जो है वो प्यार और मोहब्बत मिल रही होती है, तवज्जो मिल रही होती है, ज़िम्मेदारी कोई नहीं होती, जिसकी वजह से इसको कहा गया कि चाइल्डहुड जो है ये गोल्डन पीरियड है और ये हैप्पीएस्ट टाइम है। अब जो हमने कहा प्यूबर्टी का टाइम जो है प्रॉब्लमेटिक है, उसकी मैंने रीज़न आपको बता दी क्योंकि इतनी तेज़ी से जो चेंजेस आ रहे होते हैं इंसान की पर्सनैलिटी में, उन चेंजेस के मुताबिक अपने आप को तैयार करना और उसके मुताबिक रिस्पॉन्ड बैक करना जो है वो एक बच्चे के लिए मुश्किल उसको नज़र आ रहा होता है। फ़िज़िकल चेंजेस जो आ रहे होती हैं उसके लिए जो है उसको गाइडेंस की ज़रूरत होती है पेरेंट्स की। माँ को एक बेटी के बहुत क्लोज़ होना चाहिए और और बाप को बेटे के बहुत क्लोज़ होना चाहिए। जैसे ही ग्यारह, बारह, तेरह, जैसे तेरह के हम कहते हैं टीन में आता है बच्चा, थर्टीन, तो थर्टीन से लेके नाइनटीन तक जो टाइम है टीन एज का, ये बड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है। इस उम्र में बच्चा बच्चे के अंदर आज़ादी की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है, वो वो ख़ुद अपने काम करना पसंद करता है, बनने संवरने का जो इस वक्त रुझान है इस उम्र में बहुत ज़्यादा होता है। बच्चों की जो अट्रैक्शन है, जैसे मेल और फीमेल की अट्रैक्शन अपोजिट जेंडर के लिए बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और उसके वक्त बच्चा जो है वो आज़ादी चाहता है। इस उम्र में बच्चे को आज़ादी जो है वो बहुत अच्छी लगती है, सोशलाइजेशन जो है वो बच्चे बहुत ज़्यादा करना चाहते हैं। अब इस उम्र में आके वालिदैन जो गलती करते हैं वो ये करते हैं कि वो अपने बच्चे पे बहुत ज़्यादा रोक टोक करना शुरू कर देते हैं। अब इस उम्र में बच्चे रोक टोक बिल्कुल पसंद नहीं करते।
और वो अपने जो टास्क हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ मुकम्मल करना चाहते हैं। इसलिए कहा कि अनहैप्पी टाइम है, क्योंकि पेरेंट्स की और बच्चों के बीच में जो गैप आ जाता है अंडरस्टैंडिंग का, उस वजह से बच्चे और डिस्टर्ब होते हैं। और चूँकि वो जो तब्दीलियाँ उनकी शख्सियत में आ रही होती हैं, उन तब्दीलियों के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो झिझक के मारे और शर्म के मारे अपने पेरेंट्स से नहीं पूछते और उसके लिए जो है वो अपने दोस्तों से जो है राब्ता करते हैं। अब गलत या सही जो भी मशवरा उनको सोसाइटी से मिलता है वो उसको चुपके से अडॉप्ट कर लेते हैं। आजकल जैसे इंटरनेट का दौर है और मीडिया है, तो बच्चे अपने हर सवाल का जवाब जो है वो इंटरनेट से लेते हैं। अब इंटरनेट से वो क्या चीज़ जो है वो ले रहे हैं, क्या जवाब उनको मिल रहा है और अपनी उन तब्दीलियों के बारे में, ये पेरेंट्स को इस उम्र में बच्चों के बहुत ज़्यादा करीब होना चाहिए। और इस अनहैप्पीनेस की जो टाइम है इसमें अगर पेरेंट्स अपने बच्चों के बहुत अच्छे दोस्त होंगे तो बच्चे उनके साथ अपनी प्रॉब्लम्स, अपना फियर, अपना डर, खौफ जो इन चेंजेस की वजह से उनके अंदर आ जाता है वो अपने पेरेंट्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं। तो इसलिए ये जो ये टाइम है हैप्पीनेस वेरी कर रही है, वो इसलिए वेरी कर रही है क्योंकि इन शख्सियत में तब्दीलियों की वजह से बच्चे जब एडजस्ट नहीं कर पाते इन चेंजेस के साथ और अपनी सोसाइटी के साथ और अपनी फ़िज़िकल प्रॉब्लम्स जो उनकी आ रही हैं, जिसको हम प्रॉब्लम तो नहीं कहते, वो तो एक नेचुरल चेंज है जो हर इंसान में आ रही होती है, तो उन उन अगर उन तब्दीलियों के बारे में उसके पास इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो, नॉलेज कंप्लीट हो, तो फिर उसके लिए जो है ये अनहैप्पीनेस जो है ये हैप्पीनेस में भी तब्दील हो सकती है। तो इसलिए हमें ये देखना चाहिए कि ये जो टाइम है इसमें बच्चे जो हैं वो बहुत ज़्यादा डिमांडिंग होते हैं। तो इसलिए यहाँ पे जो पैटर्न्स ऑफ हैप्पीनेस है ये चाइल्ड टू चाइल्ड भी वेरी करता है और ये एनवायरनमेंट के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर घर का माहौल जो है वो पीसफुल है तो बच्चे ऑब्वियसली जो बच्चे हैं वो हैप्पी हो जाते हैं। इसी तरह से जो अगर घर का माहौल जो है वो एग्रेसिव है, लड़ाई झगड़ा रह रहा है, पेरेंट्स के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है, तो देख लीजिए कि बच्चे की हैप्पीनेस तो उधर ही ख़त्म हो जाती है। इसलिए आ, कुछ उसकी जो हेरिडिटरी फैक्टर्स आ रहे हैं, कुछ उसके एनवायरमेंटल फैक्टर्स आ रहे हैं, कुछ उसके साइकोलॉजिकल फैक्टर्स आ रहे हैं जो उसको हैप्पीनेस को बढ़ा रहे हैं या कम कर रहे हैं। तो इसलिए हैप्पीनेस के लिए ज़रूरी है बच्चे के अंदर पीस होना चाहिए। तो उसको पीसफुल करने के लिए ज़रूरी है कि पेरेंट्स उसको उन तब्दीलियों के बारे में जो चाइल्डहुड से टीनेज में आने की वजह से आ रही हैं उसके बारे में पहले से उसको अवेयर करें और उसको जो है तैयार करें इस टाइम के लिए कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है, इससे आपको घबराना नहीं चाहिए बल्कि आपको इसके कोई इस तरह से रिस्पॉन्ड करना चाहिए। तो उसी तरह से देखें development is a life long process. अब डेवलपमेंट जो है ये सारी उम्र होती है। ग्रोथ आपकी जो है वो फ़िज़िकल ग्रोथ को हम कह रहे हैं, फ़िज़िकल बढ़ोतरी को कह रहे हैं, वो एक ख़ास उम्र में जाके ख़त्म हो जाती है, जबकि डेवलपमेंट सारी उम्र जारी रहने वाला अमल है। तो इसका मतलब हुआ कि तब्दीली आपके अंदर सारी उम्र आती रहती है जब तक आप ज़िंदा रहते हैं। इसलिए हमें इंसानों को ये देखना चाहिए कि हमें हर दौर में जो चेंज आता है हमें उसके साथ एडजस्टमेंट करनी जो है वो आनी चाहिए।
आपने मेंटली जब अपने आप को इस तरह से पॉजिटिव बना लिया कि जैसी भी तब्दीली आएगी मैं उसके साथ वेल एडजस्टेड होऊंगा, तो हैप्पीनेस ऑटोमेटिकली आपके अंदर आएगी। हैप्पीनेस का एक फार्मूला ये बच्चे को सिखाना चाहिए कि एक तो ये तब्दीलियाँ जो आ रही हैं और हर चीज़ जो है अच्छी आने वाली, वो अल्लाह ताला की तरफ से है, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, मुश्किल हालात में सब्र करना चाहिए। और ये जो चीज़ें इंसान अपनी कोशिश से तब्दील कर सकता है, कुछ तो कर सकता है, लेकिन कुछ जो है वो हालात के वो अल्लाह ताला के ऊपर भी छोड़ देना चाहिए। तो स्पिरिचुअल काउंसलिंग जो है ये भी बच्चे की जो है हैप्पीनेस जो है उसको मेंटेन भी करती है और इंक्रीज़ भी करती है। और दूसरे नंबर पे development includes both gain and loss during life span. बच्चे को ये सिखाना चाहिए इस उम्र में बच्चे जीतना चाहते हैं। अब हर वक्त जो है वो जीत जो है आपके मुकद्दर में नहीं होती, इसीलिए खेल जो है वो बच्चे के लिए रिकमेंड की जाती है कि बच्चों को खेल में ज़रूर इन्वॉल्व करना चाहिए। वहाँ से वो कोऑपरेशन सीखते हैं और हार जीत जो है वो सीखते हैं। हार को बर्दाश्त करने का जो है वो उनके अंदर हौसला पैदा होता है और इस तरह से जो है छीन के चीज़ ले लेने वाला जो एक पैटर्न है वो तब्दील होता है, क्योंकि उन्हें पता है कि ज़िंदगी में हार जीत जो है वो होती रहती है और हार को जो है वो खुले दिल के साथ और हौसले के साथ बर्दाश्त करना चाहिए और जीत को भी सेलिब्रेट करना चाहिए अपने दोस्तों के साथ मिलकर। तो ये जो जनरल पैटर्न्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं डेवलपमेंट के, ये पेरेंट्स और टीचर्स की गाइडेंस के साथ ही बच्चा जो है वो इनको ओवरकम कर सकता है, इनके साथ एडजस्ट कर सकता है। इसलिए हमें अपने बच्चों को इस उम्र में प्रॉपर जो है वो गाइड करना चाहिए ताकि वो माशरे का एक फ़आल रुकन बन सके।